हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Shubham Kaushik एंड आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो आपको फिलहाल अपने टीवी के हर न्यूज चैनल पे देखने को जरूर मिलेगा, लेकिन कुछ इस अंदाज में।
बड़ी बात यह है कि चीन की सब्जी मंडियों से नींबू अब गायब हो चुके हैं, क्योंकि लोगों ने खरीद खरीद कर अपने घरों में जमा कर लिए हैं। नींबू के अलावा वहां डिब्बा बंद पीले आड़ू भी लोग खरीद रहे हैं, जो इम्यूनिटी मजबूत करने के लिए खाए जाते हैं।
अब हम इतने dedicated and talented media channels का तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हम इस टॉपिक को इस वीडियो के थ्रू एकदम सिंपल लैंग्वेज में जरूर समझ सकते हैं। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि चाइना में कोविड केसेस से रिलेटेड करंट सिचुएशन क्या चल रही है। इसके बाद हम ये समझेंगे कि चाइना में ये जो सडन आउटब्रेक देखा जा रहा है कोविड केसेस में, इसके पीछे का एग्जैक्टली रीजन क्या है। एंड लास्टली हम ये समझेंगे कि चाइना में आउटब्रेक की वजह से india को कोई खतरा है या नहीं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आपको इस तरह की वीडियोस देखना पसंद है then do subscribe to our channel because it's a big support for us. And अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है then इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। So with that note let's get on with the video. So China आज भी वही कर रहा है जो उसने तीन साल पहले किया था, यानी एंड ऑफ 2019 में जब coronavirus की शुरुआत हुई थी। चाइना ने पूरी दुनिया से ग्राउंड रियलिटी छुपाने की बहुत कोशिश करी, लेकिन जब ये आउटब्रेक अनकंट्रोलेबली बढ़ने लगा तब पूरी दुनिया को सच्चाई का पता चला, बट अनफॉर्चुनेटली तब तक बहुत देर हो चुकी थी। एंड चाइना अब फिर से एग्जैक्टली वही चीज रिपीट कर रहा है। चाइना के अकॉर्डिंग उनकी कंट्री में केसेस बढ़ नहीं रहे हैं बल्कि कम हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अभी कुछ दिन पहले चाइना की रिपोर्ट ने बताया कि उन्होंने एक दिन में 2700 केसेस रिपोर्ट करे हैं विद ओनली 5 डेथ, जबकि उससे एग्जैक्टली एक हफ्ता पहले सेम कंट्री में 40,000 केसेस रिपोर्ट करे गए। अब अनलेस जिनपिंग जी के पास हिमालय की कोई जड़ी बूटी हाथ ना लग गई हो जिसे उन्होंने एक हफ्ते में धड़ाधड़ इतने केसेस कम कर दिए, it sounds practically impossible. So एक तरफ चाइना ऐसी टेम्पर्ड रिपोर्ट्स को पूरी दुनिया में बता रहा है, but at the same time ground reports and local sources का कुछ और ही कहना है। उनके अकॉर्डिंग चाइना में हॉस्पिटल बेड्स की काफी ज्यादा कमी फेस करी जा रही है, जिसकी वजह से वहां की गवर्नमेंट लार्ज नंबर्स में टेम्परेरी बेड्स क्रिएट कर रही है। चाइना फिलहाल मेडिसिन, ऑक्सीजन एंड ब्लड की स्केर्सिटी फेस कर रहा है। वहां के हॉस्पिटल्स में अचानक से ओल्ड एज कोविड पेशेंट्स की क्वांटिटी बढ़ती जा रही है, specially in China's most important cities like Shanghai, Wuhan and even capital Beijing. And as a result आज चाइना अपने तीन साल में सबसे ज्यादा कोविड केसेस रिपोर्ट कर रहा है। लेकिन चाइना में ये दिसंबर के महीने में क्यों अचानक से कोविड केसेस बढ़े हैं, स्पेशली तब जब पूरे वर्ल्ड में कोविड केसेस ना के बराबर हैं, हर जगह कोविड प्रोटोकॉल्स ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं एंड हम सब ऑलमोस्ट प्री कोविड टाइम्स में वापस जा चुके हैं। इसका सबसे मेन रीजन है कि चाइना आज भी वैसे ही जी रहा है जैसे 2019 के कोविड आउटब्रेक के टाइम पे जी रहा था, यानी तीन साल में चाइना में कुछ बदला ही नहीं। एंड ये हो रहा है चाइना की जीरो कोविड पॉलिसी की वजह से।
ये पॉलिसी इतनी स्ट्रिक्ट एंड हार्श है कि इसने तीन साल में चाइना में कोविड केसेस को बढ़ने ही नहीं दिया। जहां फर्स्ट एंड सेकेंड वेव के टाइम पे इंडिया चार लाख तक पर डे केसेस रिपोर्ट कर रहा था, उसी दौरान चाइना में पंद्रह, अठारह, बीस सिर्फ इतने ही केसेस रिपोर्ट हो रहे थे। इस पॉलिसी में अगर कोई इंसान कोविड पॉजिटिव पाया जाता था या उसे इवन माइल्ड सिम्टम्स होते थे तो उसे मैंडेटरी हॉस्पिटलाइज कर दिया जाता था या फिर उसे लॉन्ग टाइम के लिए आइसोलेट कर दिया जाता था। किसी भी सोसाइटी में या फिर बिल्डिंग में थोड़े बहुत भी अगर केसेस मिलते थे तो उस पूरे एरिया में ही स्ट्रॉन्ग lockdown लगा दिया जाता था। तीन साल इतनी स्ट्रिक्ट पॉलिसी को फेस करने के बाद फाइनली चाइना की जनता ने इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया एंड अल्टीमेटली चाइनीज गवर्नमेंट को अपने घुटने टेकने पड़े एंड उन्होंने डिसाइड किया कि वो इस पॉलिसी के अंडर रिलैक्सेशन करना शुरू कर देंगे। बट जैसे ही इस पॉलिसी में रिलैक्सेशन शुरू हुई और लोग अपने घरों से बाहर निकले, भाई साहब कोरोना ने पकड़ लिया सबको।
कांप काहे रही हो? कोई अभी तक छुआ नहीं खा।
ऐसा इसलिए हुआ बिकॉज इतने सारे आइसोलेशन एंड lockdown की वजह से चाइना की मैक्सिमम पॉपुलेशन कभी इस वायरस से इन्फेक्ट हुई नहीं, इसलिए उनके अंदर इस वायरस के अगेंस्ट कभी नेचुरल इम्यूनिटी डेवलप ही नहीं हुई। बिकॉज इट्स ट्रू कि ऐसे नॉर्मल इन्फेक्शंस हमें इन वायरसेस से वाइडर एंड लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए इम्यूनिटीज प्रोवाइड करते हैं। अब अगर यहां आपने थोड़ा सा दिमाग लगाया होगा तो आपके माइंड में क्वेश्चन जरूर डेवलप हुआ होगा कि इन वायरसेस से इम्यून करने के लिए हमें वैक्सीन्स दी गई थी, तो क्या इसका मतलब ये है कि चाइना की जनता को अब तक वैक्सीन ही नहीं मिली है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। चाइना की मैक्सिमम पॉपुलेशन प्रॉपरली वैक्सीनेटेड है। इनफैक्ट चाइना का नाम उन कंट्रीज में आता है जिन्होंने सबसे पहले वैक्सीन को डेवलप किया एंड अपनी पॉपुलेशन में उसे डिस्ट्रीब्यूट किया। लेकिन यही सवाल चाइनीज वैक्सीन्स की एफिशिएंसी पे एक बड़ा सवाल भी उठाता है, बिकॉज पूरे वर्ल्ड में मैक्सिमम कंट्रीज को जहां एक से डेढ़ साल का टाइम लगा अपनी वैक्सीन्स को डेवलप करने में, वहीं चाइना ने एक साल के अंदर अंदर अपनी वैक्सीन्स को डेवलप भी कर दिया, उनको सारे ट्रायल्स में पास भी कर दिया और अपनी जनता में डिस्ट्रीब्यूट भी कर दिया।
कुछ भी, कुछ भी।
इसीलिए स्टार्टिंग से चाइना की वैक्सीन्स की रिलायबिलिटी पे क्वेश्चंस उठाए गए हैं। अब हम आते हैं अपनी वीडियो के लास्ट पार्ट में, जिसमें हम ये समझेंगे कि इस आउटब्रेक से इंडिया को कोई खतरा है या नहीं। अगर इस दुनिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कंट्री में इस तरह का कोविड आउटब्रेक होगा तो उसका बाकी कंट्रीज पे ऑब्वियसली थोड़ा असर तो पड़ेगा, स्पेशली नेबरिंग कंट्रीज में, just like India. That's why it might happen कि आने वाले कुछ महीनों में हमें इंडिया में कोविड केसेस में थोड़ा बहुत राइज देखने को मिले, लेकिन इन कोविड केसेस में फर्स्ट एंड सेकेंड वेव के जैसे severe conditions with high death rate के होने के चांसेस बहुत कम होंगे, बिकॉज अब इंडिया के पास कुछ ऐसी एडवांटेजेस है जो कि चाइना के पास नहीं है। इंडिया ने अब तक टोटल 45 मिलियन यानी 4.5 करोड़ कोविड केसेस रिपोर्ट करे हैं एंड चाइना ने अब तक सिर्फ 1.9 मिलियन यानी 19 लाख केसेस ही रिपोर्ट करे हैं। ये शो करता है कि इंडिया की पॉपुलेशन का एक बड़ा पार्ट ऑलरेडी इन वायरसेस के कांटेक्ट में कभी ना कभी आ चुका है। इसीलिए हमारे पास वो नेचुरल इम्यूनिटी है जो कि मैक्सिमम चाइनीज पॉपुलेशन के पास अब तक नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट एडवांटेज जो हमारे पास आती है वो है हमारी वैक्सीन्स। india में मेजरली कोविशील्ड वैक्सीन को यूज किया गया है एंड चाइना में वैसे ही कोरोना वैक वैक्सीन को सबसे ज्यादा यूज किया गया है। एंड अगर हम इन दोनों वैक्सीन्स की एफिशिएंसी को कंपेयर करें then Indian vaccine Covishield is more efficient than Corona Vac, specially in case of old age people who are above 80 years of age. उस कैटेगरी में कोविशील्ड 67% एफिशिएंट है अगेंस्ट डिजीजेस एंड 85% एफिशिएंट है अगेंस्ट डेथ। वहीं कोरोना वैक सिर्फ 30% एफिशिएंट है against disease and 45% against death. And यहां मैं आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जरूर बताना चाहता हूं। अनलाइक india, China की मैक्सिमम वैक्सीन सिर्फ यंग पॉपुलेशन में डिस्ट्रीब्यूट करी गई है, यानी आज भी चाइना की more than 60% old age population vaccinated नहीं है। इसीलिए आज चाइना में जो मैक्सिमम कोविड केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं वो ओल्ड एज पेशेंट्स के ही हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि हम सारे इंडियंस को एकदम केयरफ्री होकर बैठ जाना चाहिए? बिल्कुल नहीं। सोच के भी ऐसी गलती मत करना please. As a responsible citizen हमें बेसिक कोविड प्रोटोकॉल जरूर फॉलो करने चाहिए, जैसे कि क्राउडेड प्लेस में जाने से पहले मास्क जरूर लगाना चाहिए एंड फिलहाल थोड़े टाइम के लिए ह्यूज गैदरिंग्स को अवॉइड कर देना चाहिए। So with that we come to the end of a video. अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो then do share with your friends and family. अब मैं आपसे मिलूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल then अपना ध्यान रखिए and have a very good day. जय हिंद।